दोस्तों ये है नए होंडा एक्टिवा 6g के तीन नए प्रीवयम एडिशन के कलर एक आपका यह मेट रेड हो गया दूसरा आपका मैट गुरीन हो गया और तीसरा इसमें आपको ये ग्लोसी बलू दे रखा है तो रूस्तों ये जो प्रीवा एडिशन है इसमें आपके तीन कलर्स दिये गए हैं और इन तीनों कलर्स के बारे में तो आज किस वीडियो में आप से डिटेल में बात करने ही वाला हूं कि इन में आपको क्या दे रखा है लेकिन उसके अलावा अगर आप यह होंडा एक्टिवा 6G या फिर कोई और 110cc का या के दिया गया उसके अलावा इस स्कूटर में और क्या-क्या दिया जाता है उस सब के बारे में आप से बात करने वाला हूं और इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा कि भाईया अगर आपको यह एक्टिवा 6G पर पैसे लगाने चाहिए या फिर आपको यह हों लाइट केला है, दूसरा इसमें ये matt green कलर का option है और 19 इसमें ये glossy blue कलर का option है, तो मतलब कि दो तो आपके matte colors हो गए. एक तो आपका matte red हो गया, और टूसरा matte green वो गया और एक ये blue वाला आपका glossy में हो गया बाकि अगर आपकी मत कीमत करते हैं तो दूस्तों इनके design और build quality वग्यार के मामले में तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि आपको तीन तीन नए colors दे रखें पहले मैं ये red color वाले के बारे मी बात कर लेता हूँ तो दोस्तो ये matte red है आप देख सकते हैं ये आपको कैसा लग रहा है इधार आपको इसका interior दे रखा है इसकी जो seat का cover है ये भी आपको dark brown color का दे रखा है और इधर जो ये activa की badging होती है ये आपको golden color में दे रखे है और इधर काफी अच्छे से premium भी लिकर के दे रखा है और दूसरा इसमें ये matte green color का option दे रखा है बाकी जो इसका interior है जैसे की इसकी seat हो गई या फिर इसके interior का color हो गया वो आपको red वाले की तरह ही इसमें भी आपको brown color का ही दे रखा मतलब कि दोस्तों ये जो दोनों ही matte color वाले colors है इनका जो body color है वो तो आपको matte में दे रखा है यह काफी शाइनी सा कलर है और अगर आप इसके भी इंटीज है की बात करोगे तो इस पर भी जो सीठ है या फिर जो यह अंदर की प्लास्टिक है यह सारी की सारी आपको ब्रॉण क्लर की दे रखिये अगर आप बैजिंग देखोगे तो इस पर भी आपको यह एक्तिवा प्र तो उस मामले में मुझे तो नहीं लगता कि आपको कोई भी शिकायत आनी चाहिए और दोस्तों देखो इसके यह वील का कलर तो इन्हों ने डार्क कोपर दे दिया लेकिन देखने में यह बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है यह अभी से ऐसा लगता है जैसे कि यह काफ अभी तक भी कोई भी alloy wheels का option नहीं दिया गया है डिस्क ब्रेक का इसमें कोई option नहीं आता है यह scooter आपको यह steel rim और जो यह drum brake होते हैं इसी के साथ आपको खरीदना पड़ेगा इसमें आपके पास कोई भी alloy wheels और disc brake का option नहीं आता है बाकि अगर आप suspension की बात करोगे तो इसके rear wheel है यह आपको 10 inches का ही दे रखा है यान कि front में 12 inches और rear में आपको 10 inches का ही दे रखा है seat और space के मामले में जैसे की seat का color तो बदल करके दे रखा है यह आपको brown color की seat दे रखिए बाकि इसकी size of fit shape में कोई भी change करके नहीं दे गया हाला कि इस पर अभी इतना space हो है कि दो लोग अराम से बैठ जाते हैं और सब स्कूटर में ऐसी सीट दी जाते हैं इस पर दो लोग काफी अराम से आजए बाकि अगर आप इस पेस की और बात करते तो इसमें आपको leg room को ठीक ठाक मिल जाता और आगे काफी space भी होता है तो मतलब जिन लोगों को थोड़ा वो समान रखक अर्टिकल नहीं लग रहा बाकि अगर आप सीट के अंदर की स्कूटर के बारे बात करोगे तो दोस्तों इसकी सीट के अंदर कुछ ज्यादा इस पेस मिलता नहीं है बस इतना ही इस पेस दिया जाता है बाकि इससे ज्यादा इसकी सीट के अंदर दिया नहीं जाता है और इ इसमें आपको LED वाला दे रखा है बाकी दोस्तों अगर आप रियर की बात करोगे तो दोस्तों रियर का जितना भी सेट अप है जैसे कि इसका यह टेल नेम्प हुआ या फिर रियर के जो यह इंडिकेटर्स हुए यह सारे के सारे आपको हैलोजन बल वाले ही दे रखे हैं और लेफ्ट हैंडल होता है उदर तो आपको लोगी मुश्के अंदर आपको पास स्वीच भी दे दिया इंडिकेटर स्वीच और आपका होन स्वीच हो गया और राइट है और यह साइलेंटली स्टार्ट भी हो जाता है वह थोड़ सा अच्छा लगता है बाग की दोस्तों अपने एक्टिवा 5G में भी आपको छोटी सी डिजिटल डिस्पेय दी दी लेकिन 6G में वो निकाल ली और उसके बाद बस आपको यह बड़ा सा एनलोग इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर दे दिया और आपको ओडोमेटर दे दिया इसके अलावा कुछ और देना आपको ज़र अप्शन दिया जाता है और उसके साथ साथ एक पोकिट भी दी जाती है तो दोस्तों वह फीचर भी एक्टिवा 6G में आपको नहीं दे रखा है लेकिन फीचर के मामने में एक चीज़ तो चलो मुझे इसमें अच्छी लग दिये वह इसका ही की सिच और वह इसलिए मैं आपको अभी दिखाऊं चाबी निकाल के दिखाता हूं और यह लिखा हुआ है ना फ्यूल और सीट तो जैसे ही आपकी चाबी इस पर होती है तो यह जो आपका बटन है यह आपका काम करने लगता है जैसे कि अगर आप यह उपर को दबाते हैं तो फिर इसके जो यह फ प्राइम भी नहीं लगता है बाकि आपका यह ओन वाला फंक्शन हो गया मतलब कि इसको यह की स्वीच है यह तो फीचर के मामले में मुझे थोड़ा अच्छा लग रहा है बाकी फीचर के मामले में डिजिटल डिस्प्ले क्या होती है या फिर कट-off साइड इस्टेंड क्य बाकि अगर आप इसका यह डिजाइन भी देखोगे तो दोस्तों टूजी के बाद 3G आया 4G आया 5G आया और अब यह है 6G लेकिन अगर आप इसका फ्रंट फेस या देखोगे फ्रंट फेस आप इस स्कूटर कर देखोगे तो यह अभी भी बिल्कुल ऐसा ही लगता है जैस तो को यह एक्टीवर में क्या-क्या अच्छा मिलने वाला एक तो आपको इसके इंजिन की परफॉमेंस अच्छी मिलने वाली क्योंकि इसका जो यह 110 CC का इंजिन है यह सेग्मेंट में काफी अच्छा परफॉर्म करता है उसके बाद इस इसी स्कूटर की लाइबलिटी चलाते हैं दूसरा उसके बाद अगर आप कुछ समय इस स्कूटर को चलाते हैं उसके बाद इसको बैचने जाते हैं तो फिर आपको रिसेल वैल्यू अच्छी मिलने वाली है तो मतलब कि दोस्तों अगर आप प्रैक्टिकल्टी देखोगे तो इंजन की पर्फोमेंस उसके ब बताईए आपके मन में कोई confusion है कोई सवाल है वो आप मुझसे comment में पूछिए मेरी तो यही कोशिश होती है कि जल से जल आपके comment पर reply देदू बाकि अगर आप comment में नहीं पूछना चाते हैं तो आप मुझसे instagram पर भी पूछ सकते हैं मेरे जो भी instagram के handle है वो मैंने आपको न helpful वीडियो मिल जाए बाकि आपको ऐसे ही वर भी वीडियो देखते रहना है तो फिर मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप motors and more को subscribe भी करेंगे subscribe करने के साथ साथ notification वाली bell को all पर करेंगे जो आपको ऐसे हमारी वीडियो की notification मिलते रहे और बस दोस्तो आज किस वीडियो में कितनी और मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में